तो दोस्तों आज है फर्स्ट दिसंबर 2023, बात करेंगे इस वीडियो पे पावर सेक्टर की दिग्गज company Tata power company limited share के बारे में, जिसके ऊपर लगातार मेरा खरीदारी करने का राय था। इवन आज की डेट पे मेरा राय एकदम सेम है। तो आज शेयर में क्लोजिंग हुआ दो सौ चौहत्तर रुपये अस्सी पैसे पे, अराउंड 2.58% तेजी के साथ। और इस बात का अलर्ट भी मैं आपको कल शाम के सेम टाइम वीडियो पे मेंशन किया था, टाटा मोटर्स और tata power वाली वीडियो पे। बहुत लोग देखा, उनको अच्छे से याद होगा। क्या कहा था कि कोई कुछ भी बोल दे दोस्तों, ये कंपनी एक नंबर कंपनी अपने सेक्टर का, सेल मत करना एक भी शेयर। तो एक्चुअली हुआ क्या था, मैं आपको शुरू से शुरुआत करता हूँ। तो कल so called international rating agency company, दो मशहूर रेटिंग एजेंसी कंपनी, एक का नाम था मॉर्गन स्टैनली, दूसरा का नाम था सिटी ग्लोबल। तो ये दोनों so called international rating agency company द्वारा इसको नेगेटिव आउटलुक देने के बाद हमने देखा कल की डेट पे, यानी थर्सडे के दिन शेयर में लगभग दो से ढाई परसेंट की गिरावट के साथ क्लोजिंग देखने को मिला था, यानी ऑलरेडी इसके इंपैक्ट हमें देखने को मिल गया था। पहले मैं आपको थोड़ा दिखा के रखना चाहता हूँ कि कौन से ब्रोकरेज कितना रेटिंग दिया, कितना टारगेट दिया। तो देखिए, सबसे पहले अगर हम बात करें मॉर्गन स्टैनली किधर गया, किधर गया, हाँ मिल गया। मॉर्गन, मॉर्गन स्टैनली द्वारा दोस्तों tata power को दो सौ तेरह रुपये का टारगेट दिया था, साथ में रेटिंग दिया था अंडर वेट का। सेम चीज़ अगर हम बात करें सिटी की तरफ से, ये देखिए सेल का रेटिंग दिया था और टारगेट दिया था one seventy nine rupees पर शेयर का। और कल मैं आपको क्या बोला था, ये बहुत पुराने तरीका हो चुका है। I think इन लोगों को तरीका थोड़ा अपग्रेडेशन करने की ज़रूरत है। हर किसी को भी मालूम पड़ गया कि इन लोगों को परचेस करना है, शेयर में एंट्री लेना है, जिस वजह से जबरन कोई ज़रूरत नहीं है, नॉर्मली शेयर को यहाँ पे गिराने की कोशिश चल रहा है और ये लोग खुद भी बाई करेगा, बाद में जाके शेयर ऊपर पहुंच जाएगा। और आज शेयर जो है बहुत ही क्रूशियल लेवल पे क्लोजिंग दिया, ध्यान से देखना 275, जो कि इसका फिफ्टी टू वीक्स हाई था, प्रीवियस हाई था। इवन शेयर अगर आप देखोगे आज अपना फिफ्टी टू वीक्स हाई भी टच किया, जैसे देखिए दो सौ अठहत्तर रुपये पचास पैसे पे आज इंटरडे हाई है, यही देखिए इसका फिफ्टी टू वीक्स हाई भी है। साथ साथ देखिए आज दो इंपॉर्टेंट अपडेट्स भी आया। तो सबसे पहला अपडेट देख लीजिए, ये आज साढ़े चार बजे का अपडेट है। Tata power share price hit new fifty two weeks high, जैसे कि अभी मैं आपको बोला, up seven percent this week, here is why. तो देखिए यहाँ पे मेंशन किया कि बहुत सारे एक्चुअली बहुत सारे इंपॉर्टेंट डील साइन किया था, एग्रीमेंट साइन किया था, बहुत सारे न्यू कंपनी का ऑर्डर मिला था, जिसके चलते हमने देखा कि tata power का जो शेयर है इस हफ्ते के अंदर खास करके बहुत अच्छा मूव दिया ऊपर की तरफ। और देखते देखते अपने ऑल टाइम जो मतलब पुराना जो फिफ्टी वीक्स हाई था उसको ब्रेक करते हुए आज एक new fifty weeks high touch भी किया। तो इसके ऊपर बेस करके एक्चुअली देखिए नियर टर्म का टारगेट दिया, ध्यान से देखना, is likely to continue in the new term, sorry near term towards the target two eighty eight rupees. तो यहाँ पे एनालिस्ट द्वारा दोस्तों यहाँ पे दो सौ अट्ठासी रुपये का टारगेट भी दिया विद बाइंग का कॉल, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम बात करें, ये भी आज का न्यूज़ है, ये देखिए Tata power share hit fifty two weeks high, What should investors do. तो दोस्तों यहाँ पे बहुत सारे, यहाँ पे बहुत कुछ यहाँ पे लिखा है, एक्चुअली स्टेटमेंट पे इतना ज़्यादा पढ़ने चलूँगा तो पूरा वीडियो निकल जाएगा, तो मैं आपको सीधा क्या रेटिंग दिया, क्या टारगेट दिया, मैं आपको दिखाता हूँ। तो देखिए सबसे पहले यहाँ पे मेंशन किया, ये देखिए close to above this resistance could lead the target 306 rupees. तो दोस्तों आपको क्या लगता है कि ये जो 306 रुपये का टारगेट दिया है एनालिस्ट द्वारा, ये टारगेट को अचीव करने में tata power जैसे शेयर को कितना महीने या कितने साल या कितने हफ्ते लग सकते हैं आपके अकॉर्डिंग? मुझे लगता है कि देखिए अगर शेयर एक बार 280 के आसपास स्टेबल हो गया ना, ये टारगेट अचीव करने में ज़्यादा वक्त नहीं लगेगा, क्योंकि देखिए आज की डेट में शेयर ऑलरेडी क्लोजिंग दे चुका है अपनी जो फिफ्टी वीक्स हाई है उसके एकदम बॉर्डर पॉइंट पे, ठीक है, 275 के अराउंड। और इसके ऊपर देखिए अगर शेयर स्टेबल हो गया तो इसके ऊपर बस एक ही लेवल है, वह है अप्रैल की 2022 पे शेयर टच किया था 300 का मार्क, 300 का आंकड़ा, ये लेवल दोस्तों नेक्स्ट रेजिस्टेंस बन सकता है। तो ऑब्वियसली शेयर अगर 280 तक पहुंच गया, आई थिंक शेयर में एक अच्छा बूस्ट भी हो सकता है। अब मालूम है रिटेल इन्वेस्टर्स फंसता कहाँ पे, फंसता मतलब इस सेंस से मैं बोल रहा हूँ कि रिटेल इन्वेस्टर्स मार कहाँ पे खा जाता है, मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे कहाँ पे, ये देखिए प्रोमोटर का स्टेक तो ऑब्वियसली tata power के अंदर जो टाटा सन्स के पास है बहुत पहले से एकदम सेम है, इक्वल है। बट इसके अंदर जो बड़े इन्वेस्टर्स का स्टेक है, सबसे पहले देख लीजिए एफ I S का स्टेक लगातार इंक्रीज हुआ, कितना था 9.45%, नेक्स्ट क्वार्टर में 9.75%, आज 10%, डॉट टेन परसेंट। उसके बाद देखिए डी I S का स्टेक कितना था 14.16%, कितना हुआ नेक्स्ट क्वार्टर में 14.59%, आज कितना है 15.68%, मोर देन 1% दोस्तों इंक्रीज हुआ किसका, डी I S का स्टेक। और ये जो सारे शेयर ये बड़े इन्वेस्टर्स ने खरीदा, बेचा कौन, बेचा हमारे प्यारे रिटेल इन्वेस्टर्स। जिस वजह से मैं बार बार बोलता हूँ कि अगर मार्केट थोड़ा बहुत नेगेटिव पोजीशन पे है या शेयर में लगातार गिरावट हो रहा है, कंपनी अच्छा है, तो बिल्कुल ही सेल मत करना। आप चाहे कितने भी लॉस में हो, कंपनी का अगर कोई इंटरनल इश्यूज नहीं हुआ सेल मत करना, बेफालतू बाद में जाके रिग्रेट करना पड़ेगा। आप देख ही सकते हो रिटेल इन्वेस्टर्स के पास कितना स्टेक था, 29.21% का स्टेक, यहाँ पे सेल किया, यहाँ पे भी सेल किया इस क्वार्टर में कितना हो चुका है आज की डेट में देखिए 2% सीधा सीधा छः महीने के अंदर स्टेक सेल कर दिया रिटेल इन्वेस्टर्स ने, 27.15% का स्टेक हो चुका है। तो आप समझ सकते हो कि कहाँ पे मार खाता है रिटेल इन्वेस्टर्स, और ये गलती से दोस्तों आपको बच के रहना चाहिए। नेक्स्ट अगर हम बात करें आज की डेट में कारोबार भी काफ़ी बढ़िया था, लिटरली काफ़ी बढ़िया था, मतलब देखा जाए हर डेली बेसिस पे करोड़ों के ऊपर वॉल्यूम ट्रेड हो रहा है, ये कोई आम बात नहीं है, क्योंकि इन जनरल अगर हम बात करें 40 से 50 लाख शेयर इसके अंदर वॉल्यूम देखने को मिलता था नॉर्मल टाइम पे। बट आज देखिए कल भी हमने देखा था करोड़ के ऊपर पहुंच गया था, आज भी देखिए आंकड़ा 3 करोड़ 21 लाख तक पहुंच गया, जिसके अंदर डिलीवरी भी मैसिव देखने को मिला। कि कभी कभार ऐसा हो जाता है कि कंपनी की वॉल्यूम अच्छा हो रहा है बट डिलीवरी एकदम ख़राब, वो वैसा नहीं हो रहा है। डिलीवरी का नंबर देखिए 1 करोड़ बयालीस लाख, परसेंट ऑफ डिलीवरी देखिए 44% के आसपास। तो मतलब सीधी सी बात है बड़े इन्वेस्टर्स जो है इसमें दोस्तों एंट्री लेना शुरू कर दिया, पहले तो शुरू कर दिया और अभी भी लगातार इसमें खरीदारी कर रहा है। तो जिस वजह से मैं बार बार बोलूँगा सेल मत करना, बड़ा माल दोस्तों यहाँ पे उठाया जा रहा है, इसका फुल प्रूफ एग्जाम्पल मैं आपको दे दिया। अब बात यह है कि आपको करना क्या चाहिए, क्या इंपॉर्टेंस लेवल है, आइए देख लेते हैं।
टेक्निकल चार्ट पैटर्न एनालिसिस करते हुए। कर लिया tata power की लास्ट तीन महीने की कैंडलस्टिक चार्ट पैटर्न शुरुआत करेंगे, बट उसके पहले दोस्तों अगर आपको वीडियो अभी तक अच्छा लगा, इन्फॉर्मेटिव लगा, प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक करना, साथ में चैनल को भी सब्सक्राइब करके जरूर रखना। और साथ में आप सभी को एक छोटा सा रिक्वेस्ट करूंगा, आगे कौन सी शेयर के ऊपर हम वीडियो अपलोड करें प्लीज़ कमेंट करके जरूर बताना, क्योंकि आप जब तक ना कमेंट करोगे मतलब मुझे नहीं मालूम पड़ेगा कि आपको कौन से शेयर के बारे में जानना चाहिए, कौन टॉपिक के बारे में आपको जानना है, तो मैं, मुझे कैसे मालूम पड़ेगा। फिलहाल आप देख लीजिए शेयर में तेज़ी होने के बावजूद भी स्टिल शेयर दोस्तों ओवरबॉट जोन पे नहीं है, जो कि बहुत ही पॉजिटिव सिग्नल है। शेयर में दोस्तों अभी काफ़ी जान है ऊपर की तरफ मूव करने के लिए। और देखते देखते देखिए शेयर बीच में थोड़ा बहुत हमें नीचे कमजोरी देखने को मिला था। इस लेवल के बाद देखिए थोड़ा सा हल्का नीचे आ, बोल सकते हो थोड़ा बहुत प्रॉफिट बुकिंग चला। फिर देखिए दो दिन पहले शेयर में एकदम से लंबा कैंडल बिल्ड करके सीधा से ऊपर पहुंच गया और आज की डेट पे देखते देखते देखिए दो सौ पचहत्तर के एकदम जस्ट बॉर्डर लाइन पे क्लोजिंग था। तो इसके अकॉर्डिंग देखिए यहाँ पे एक ही इंपॉर्टेंट लेवल्स है, इसकी फिफ्टी टू वीक्स हाई, जो कि सितंबर की फर्स्ट या तो सेकंड वीक पे यहाँ पे टच किया था। यहाँ पे दो बार मैं आपको थोड़ा जूम करके दिखाता हूँ ताकि आपको समझने में आसान हो जाए। ये देखिए सितंबर की फर्स्ट और सेकंड वीक पे यहाँ पे टच किया था, दो दो बार, ध्यान से देखना, दो बार, एक बार यहाँ पे एक बार यहाँ पे टच करने के बाद रेजिस्टेंस मिला और सीधा सीधा शेयर में देखा। ऑब्वियसली बाजार में भी थोड़ा बहुत इंपैक्ट नेगेटिव था, आउटलुक नेगेटिव था, जिस वजह से शेयर में गिरावट हुआ था। तो एक ही सिंपल लेवल है दो सौ पचहत्तर। तो यहाँ पे जैसे कि मैं आपको लास्ट डे वीडियो में भी कहा था कि बस एक चीज़ आपको देखना है कि शेयर क्या दो सौ पचहत्तर के ऊपर स्टेबल है या नहीं। अगर स्टेबल हो गया जरूर दोस्तों जा सकते हो, go for it. But unstable है तो उस केस में नीचे की तरफ आपको बाई करना चाहिए दो सौ पैंसठ के आसपास, मतलब अगर शेयर नीचे की तरफ मूव करना शुरू कर दिया तो। क्यों? क्योंकि जो रेजिस्टेंस या आप बोल सकते हो ऊपर की तरफ अगर रेजिस्टेंस मिल गया दो सौ पचहत्तर पे, नीचे जो सपोर्ट लेवल निकल के आ रहा है इसके ट्वेंटी डेज की E M A exponential moving average यानी ब्लू कलर का लाइन जिसका नंबर अप्रॉक्सीमेटली दो सौ पैंसठ के आसपास निकल कर आया, जो कि अगर आप देखोगे ये लास्ट में एक महीने का चार्ट है। शेयर में जब जब सपोर्ट मिला था इसकी ब्लू कलर की लाइन यहाँ पे आप सपोर्ट देख सकते हो, सपोर्ट मिला, यहाँ पे भी सपोर्ट मिला था, यहाँ पे सपोर्ट मिला, तो कहीं ना कहीं यहाँ पे दोस्तों सपोर्ट मिलने के कारण ये एक बढ़िया सपोर्ट पॉइंट बन चुका है, साथ में आपके लिए एंट्री पॉइंट। नेक्स्ट अगर हम बात करें बोलिंजर बैंड, तो देखिए बोलिंजर बैंड की भी बाहर नहीं है फिलहाल, ठीक है, दो दिन पहले बाहर पहुंच गया था यहाँ पे, पर फिर से देखिए लास्ट डे गिरावट के साथ फिर से अंदर आ चुका है और आज भी बोलिंजर बैंड के अंदर ही है। तो I think कि शेयर में आगे भी थोड़ा तेज़ी हो सकता है, बट शेयर अगर दो सौ पचहत्तर के ऊपर स्टेबल हो गया, मैं बार बार बोल रहा हूँ इग्नोर मत करना, क्योंकि ये भाई साहब लंबे रोज़ की घोड़ा है, ठीक है, तो लॉन्ग टर्म में काफ़ी बेनिफिट दे सकता है। बाकी दोस्तों इस वीडियो को वाइंड अप करता हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।